देश में OBC है ही नहीं, देश में दलित है ही नहीं, देश में आदिवासी है ही नहीं, देश में जेनरल कास्ट का गरीब है ही नहीं। एक और बात समझेए, हम हर स्टेट में किसान का कर्जा माफ करते हैं। हर स्टेट में यहां पे किसान का कर्जा माफ हुआ 50% OBC वर्ग है मतलब जितना पैसा हमने किसानों का कर्जा माफ किया उसका आधा पैसा OBC वर्ग को मिला यहां पे 25 लाक रुपए स्वास्त में हम आम जनता को देते हैं राजिस्तान एक प्रदेश है जहां स्वास्त का अधिकार है कैंसर हो जाए दिल का दौरा पढ़ जाए वैल्व बदलना हो स्टेंट लगाने हो गुटना बदलना हो रिप्लेस करना हो एक पैसा नहीं देते आप लोग मैं तो गेलोड़ जी से पिछली मीटेंग में कहा 25 लाग रुबे को गेलोड़ जी कम है इसको बढ़ाईए थोड़ा अब ये जो 25 लाग जाता है पचास परसेंट ये OBC के जेब में जाता है पचास परसेंट अबादी है पचास परसेंट पिछणों के जिम में जाता है गास सिलिंडर हम गरीबों को देते हैं पांच सो रुपाय का गास सिलिंडर पचास परसेंट पिछणों को फाइदा होता है गलेतों को होता है, आदिवासियों को होता है गरीब जनरल कास्ट के लोगों को होता है अंग्रेजी स्कूल खोलते हैं 50% पिछड़ों को फाइदा होता है मगर जब नरेंद्र मोदी जी ने 14,00,00,00 करोड रुपे करजा माथ किया अरब पतियों का माथ किया उसमें से पिछड़े कितने थे गलित कितने थे आदिवाइसी कितने थे गरीब जनरल कास्ट के कितने थे एक भी नहीं एक भी नहीं था मैं उनकी योजना के बारे में बताता हूँ आपको स्वास भीमा योजना नरेंद्र मोदी उसके बारे में बोलते रहते हैं मैं आज स्वास भीमा योजना आपको समझा देता हूँ, पैसा कहां से आता है, जी एस्टी से आता है, कौन देते हैं, गरीब जनरल कास्ट के लोग, गलिक, आदिवासी, पिछडे, पेट्रोल खरीदो जी एस्टी, खाद खरीदो जी एस्टी, पेस्टिसाइट खरीदो जी जी एस्टी, बिजली का बिल अदानी जगो जाता है, शर्ट करीदो जी एस्टी, जितनी जी एस्टी आप देते हो, उतनी जी एस्टी अदानी जेता है, अगर हिंदुस्तान का गरीब यक्ति, शर्ट करीदता है, और उसी शर्ट को अदानी करीदता है, दोनों उतनी ही जी एस्टी देते हैं अगर हिंदुस्तान का गरीब किसान एक लीटर पेट्रोल करीदता है अदानी एक लीटर पेट्रोल करीदता है दोनों एक जैसी जी एस्टी देते हैं अगर ढाबे में अदानी खाए और गरीब यक्ति खाए दोनों उतनी ही जी एस्टी देंगे तो जी एस मोधी जी लाए फसल भी मा योजना 20,000 करोड रुपए सेंट्रल गवर्मन ने दिये GST का पैसा आपका पैसा 10,000 करोड रुपए स्टेट ने दिये GST का पैसा आपका पैसा 5,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 ना एक दलिट ना एक आदिवाशी 35 करोड रुपए 16 कंपनियों को दे दिये लाकों रुपए के उनकी सैलरी करोड रुपए के सैलरी और जब किसान को जरुरूरत पड़ती है तुफान आता है उसका नुकसान होता है ओला गिरता है किसान इमेल लिखता है फोन लगाता है भाईया हमारा नुकसान हो गया हमारा भीमा का पैसा है दे दो किसान का पैसा जी एस्टी का पैसा कंपनी कहते है भाईया नहीं मिलेगा आपको आपका तो नुक्सानी नहीं हुआ ये है नरेंद्रमोदी की योजना और ये सिर्फ फसल भीमा योजना नहीं है इनकी सब योजना ऐसी है GST से आपका पैसा किसी बड़े कॉंट्रैक्टर को मिलता है अधानी को मिलता है किसान को, मजदूर को गरीबों को एक रुपिया नहीं मिलता पाँच साल पहले गेलोट जी से मैंने साफ कह दिया था गेलोट जी जितना पैसा बीजेपी की सरकार ने अधानी जैसे लोगों को दिया है उतना पैसा आप राजिस्तान के गरीब लोगों के बैंक अकाउंट में डालिए और मैं बता रहा हूँ मैं बता रहा हूँ अभी हमने शुरू किया है अभी आपने कुछ नहीं देखा कुछ नहीं देखा आपने मैं बता रहा हूँ जितने पैसे इसने अधानी को दिये है उतने पैसे मैं हिंदुस्तान के गरीब के हाथ में डालूँगा एक एक पैसा नहीं छोडूँगा और आप जानते हो मैं नरेंद्र मोदी नहीं हूँ जूटे वाइदे नहीं करता हूँ एक बार बोल दिया तो करके दिखाता हूँ कॉंगरेस ने इस चुनाओं में साथ गैरंटी दी है आप देखिए इसमें से इसमें से अरब पतियों को हमने क्या दिया बता दो मुझे राजिस्तान की हर महिला हर परिवार की एक महिला को राजिस्तान की सरकार हर साल बैंक अकाउंट में दस हजार रुपे डाल के देगी गरीबों को गैस सिलिंडर पाथ सो रुपे का अदानी जी चोज़ा सो रुपे का देते हैं उसमें से साथ सो रुपे कहां जाते हैं आप जानते हो किसकी जेब में जानते हो आप जानते हो बताने की ज़रूद नहीं है शिक्षा में अंग्रेजी स्कूल का हमने जाल बचा दिया हमारा लक्ष है कि आने वाले समय में राजिस्तान के सारे के सारे बच्चे इंग्लिश मीडियम स्कूल में पड़े फाइदा पचास परसेंट पिछडों को आप भीजेपी के किसी नेता से पूछ लो आपको बताएंगे भाईया हिंदी सीखो अंग्रेजी मत सीखो सिरह रहे हैं आप सही बोला ना हिंदी सीखो अंग्रेजी मत सीखो अरे क्यों ना सीखे किसान का बेटा अंग्रेजी क्यों ना सीखे मज़ूर का बेटा अंग्रेजी क्यों ना सीखे क्योंकि वो चाहते हैं कि किसान का बेटा सबसे अच्छी नौकरियां ना ले जाए वो कॉल सेंटर में काम करना चाहते है अपने बेटे को इंटर्प्रेनर बनाना चाहते हैं स्टार्ट अप कर बना चाहते हैं उनके बच्चे कॉल सेंटर में काम करें उनके बच्चे अमरीका में जाके बिजनस खोलें और किसान के बच्चे मज़़ूर के बेटे बेटियां मज़़ूरी ही करते रहें नई हम चाहते हैं कि बड़ा सा बड़ा सपना किसान का बेटा देखे मजदूर का बेटा देखे छोटे दुकांदार का बेटा देखे अंग्रेजी पड़े एक ऐसा दिन आए जब मुजदूर का बेटा अमरीका में जाके बिजनस खोले अमरीका की कंपनी में जाके काम करे करोणों रुपे का कि सैलरी पाए हम ऐसा हिंदुस्तान चाहते है ये दो हिंदुस्तान नहीं चाहिए हमें एक तरफ किसान, मजदूर खून पसीना दे अपना दूसरी तरफ पाँचदा सुध्योग पती हवाईजाज मोणे लाखों रुपे हर रोज खर्च करें, ऐसा हिंदुस्तान नहीं चाहिए हमें ये मैं आपसे कहना चाहरा था राजिस्तान में गरीबों की सरकार बनाईए जो भी हम योजना लाएं है स्वास की योजना हो महिलाओं को पैसे देनी की योजना हो ये सारी की सारी योजना बीजेपी बंद कर देगी हम आपके लिए ओल्ड पेंचन स्किम लाए बीजेपी ने रद कर दिया आप आए हमारे पास सरकारी ओफिसर आए आपने कहा देखिये हमें तो अपना ओल्ड पेंचन स्किम अच्छा लगता है आपकी हवाज सुनी और आपको पुराना पेंचन स्किम हमने वापिस दिया राजस्तान में दिया आप याद रखिए बीजेपी की सरकार आएगी तो आपका ओल्ड पेंचन स्किम हवा में उड़ जाएगा, गाइब हो जाएगा हम गरीबों की सरकार चलाते है और मैंने आपसे कहा अभी शुरुवात है राजिस्तान पहला कदम है बिल्ली की सरकार आएगी तो फिर देखना गरीबों के लिए कॉंग्रेस पाटी क्या करती है यह जो जाती जनगरना है मैंने बन मना लिया है राजिस्तान की सरकार आएगी कास सर्वे यहां पहो जाएगा पुरा होगा और पिछडों को हम बता देंगे आपके इतनी अबादी आपके इतनी भागिदारी और देश में सरकार आएगी पुरे देश में जाती जनगरना होगा कांग्रेस पार्टी की गैरिंटी है नरेंदर मोदी कुछ भी बोले एक जात है गरीब जात है वो बोले जाने हम जाती जनगरना करके दिखा देंगे एक करांतिक कारी अतिहासिक निणने है जैसे सफेद करांती हुई थी हरी करांती हुई थी देश बदल गया वेसे ही जाती जनगरना के बाद दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा देश बदल जाएगा आप सब आए इसके लिए दिल से धन्यवाद नमस्कार जैहिन राहूल गांदी राहूल गांदी अशो गांदी